Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं सेल भर्ती 2022 के बारे में, बोकारो स्टील प्लांट की अपकमिंग रिक्रूटमेंट के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। सो जितने भी कैंडिडेट इस वीडियो को देख रहे हैं पूरा देखिएगा। अगर आपकी ड्रीम है कहीं ना कहीं कि मुझे सेल में जॉब्स मिलनी चाहिए, वो भी बोकारो स्टील प्लांट में, जितने भी IT and diploma students हैं, देखिए डिग्री वालों के लिए मैं बताने वाला हूं। तो एक्चुअली होता क्या है, डिग्री वालों के लिए जो वैकेंसीज यहां पर निकलती है वो डायरेक्टली वैकेंसीज नहीं निकलती है, वैकेंसी गेट के थ्रू निकलती है। तो वहां पर जो गेट करते हैं वही कैंडिडेट इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। बाकी बात डायरेक्टली वैकेंसी जो निकलती है वो आईटीआई वालों के लिए निकलती है एंड डिप्लोमा वालों के लिए निकलती है, लाइक ATT OCTT द्वारा, एंड एक बॉयलर की भी, भी आती है। तो इस तरह से रिक्रूटमेंट आती है। हम इसकी पूरी प्रोसेस बताएंगे, क्या सिलेबस एग्जाम पैटर्न होता है, कैसे आपको तैयारी अब आपको एक करनी चाहिए, then यहाँ पर age limit, selection process A to Z बताऊंगा आपको, क्योंकि काफ़ी सारा कमेंट आ रहा था सर बोकारो स्टील के बारे में बताइए कब तक ये वैकेंसी आ सकती है। मैं दुर्गापुर की अपडेट दे चुका हूँ। तीनों आपकी मैं बात करूं तो सबसे ज़्यादा जो वैकेंसीज और सबसे पहले जो वैकेंसीज आएगी वो बोकारो स्टील प्लांट से आएगी, क्योंकि ये टोटली रेडी है गाइस रिक्रूटमेंट को लेकर, क्योंकि ये वैकेंसी 2021 में ही रिलीज करने वाली थी, बट कोविड को लेकर इन्होंने एक्सटेंड कर दी। Then क्या पेंडिंग इसकी एग्जामिनेशन भी थी, जिसकी सारी एग्जामिनेशन जो पेंडिंग है वो खत्म हो चुकी है, सबकी रिजल्ट यहाँ पर जारी हो चुकी है। तो चलिए ए टू जेड में डिस्कस करने वाला हूँ, वीडियोस को पूरा देखिएगा। स्टार्ट करते हैं। इससे पहले रिक्वेस्टेड होगी चैनल पे अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं so do subscribe and hit the bell icon, ताकि इसी तरह लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब्स की अपडेट आपको बराबर मिलते रहे। देखिए शुरू से शुरुआत करते हैं कि वैकेंसी सेल किस प्रकार की निकालती है। अगर मैं सही मायने में डिस्कस करूं तो ये एक्चुअली ये भी नहीं है कि फिक्स है कि 2019 में अगर वैकेंसीज निकले तो 2020 में फिर निकलनी चाहिए, 2021 में निकलनी चाहिए, इसका कोई फिक्स्ड टेन्योर नहीं है। बट 2019 में ही जनवरी 2019 में निकली है, पूरा 20 खत्म हो गया, 21 खत्म हो गया। वैकेंसीज बहुत ही सारी पोस्ट है जो कि यहाँ पर खाली है, क्योंकि मैं इसलिए बता रहा हूँ नवंबर में वैकेंसीज समथिंग इसकी जो 2021 की यहाँ पर आउट करने वाली थी बोकारो स्टील प्लांट, बट यहाँ पर सिर्फ ओनली कोविड को लेकर जो है इन्होंने होल्ड पे रख दिया भर्ती को, एंड कई सारी एग्जाम थे जो पेंडिंग थे। अब बोकारो स्टील के पास कोई भी एग्जाम जो है वो पेंडिंग नहीं है। आप देख सकते हैं फाइनली AITT जो ITI technician की वैकेंसीज आती है यहाँ पर अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर द्वारा, यहाँ पर इलेक्ट्रिशियन की ये सारे रिजल्ट आउट कर दी गई है गाइस। फाइनली आप यहाँ पर देख भी सकते हैं, मैं रिजल्ट आपके सामने लेकर आया हूँ, लिस्ट, सिलेक्शन लिस्ट, किसको रिपोर्टिंग करना है इक्कीस फरवरी, बाईस फरवरी, ये मेडिकल टेस्ट की डेट है, ये सारे कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ, ये वेल्डर की है, और यहाँ पर मिल जाएगी मशीनिस्ट की, और ये फिटर की, नेक्स्ट आपको मिल जाएगी ये फिटर की, मशीनिस्ट, then electrician की। तो ये आईटीआई वाले स्टूडेंट यहाँ पे साक्षात देख भी सकते हैं, इसकी फाइनल रिजल्ट आ चुकी है।
अब इसके पास कोई काम नहीं है, रिजल्ट वैकेंसीज निकालेगी। हाँ, इसकी कोई फिक्स अभी मंथ क्लियर नहीं है कि कब निकालती है, और जब भी वैकेंसी निकलेगी देन क्या एकदम लगातार वैकेंसी निकलती है। पहले बोकारो की निकलने वाली है, मैं लिख देता हूँ, सबसे पहले बोकारो की ही निकलेगी, देन आपको दुर्गापुर स्टील प्लांट या फिर भिलाई स्टील प्लांट या फिर राउरकेला स्टील प्लांट, लगातार वैकेंसी आती रहती है 15 से 20 दिन में या फिर एक मंथ के लगातार में अंतराल में। हर डिपार्टमेंट जितने भी सेल की डिवीजन है हर डिवीजन से वैकेंसीज आएगी। तो आप सब रेडी रहो, प्रिपरेशन अपनी स्टार्ट कर दो जितने भी स्टूडेंट अगर सेल में जॉब्स करना चाहता है तो, क्योंकि उस टाइम आपको टाइम नहीं मिलेगा जितना टाइम 2019 में प्रिपरेशन को लगा है बिकॉज कोविड को लेकर। लेकिन अब जैसे वैकेंसीज आएगी 3 से 4 महीने के अंतराल में एग्जाम एग्जाम है जो आपकी कंडक्ट करा ली जाएगी। अब चलिए डिस्कस करते हैं इसकी सिलेबस एंड एग्जाम पैटर्न को, किस टाइप की वैकेंसीज निकलती है, एज लिमिट, सिलेक्शन प्रोसेस और सैलरी के बारे में। तो मैं जिस नोटिफिकेशन के तर्ज पे आपको सिलेबस, एग्जाम पैटर्न और आपको वैकेंसीज टेबल के बारे में बताने वाला हूँ, किस टाइप की वैकेंसी निकलती है, एज लिमिट, सैलरी वगैरह, वो प्रीवियस नोटिफिकेशन है 2019 की, याद रखना न्यू नोटिफिकेशन रिलीज नहीं हुई है। काफ़ी सारे स्टूडेंट होते हैं जिन्हें पता नहीं होता है, नोटिफिकेशन देखकर कमेंट कर देते हैं ये तो पुरानी वाली है। तो ध्यान रखना, मैं पुरानी वाली से आपको सिलेबस बता रहा हूँ, सिलेबस पे ध्यान दो, अपनी स्टडी पे फोकस करो अगर सेल में जॉब करनी है तो। नेक्स्ट है ये महारत्ना सेक्टर की कंपनी है, ये सब आपको पता होगा। वैकेंसी पोस्ट निकलती है, जैसे कि डिग्री वालों के लिए गेट पे हिसाब से निकलती है, गेट वाले पे गेट देते हैं, जो करंटली गेट एग्जाम होता है मार्क्स को देख के उनका सिलेक्शन होता है, देन इंटरव्यू। अब इसमें फाइनली जो डायरेक्टली वैकेंसी निकलती है वो आईटीआई वालों के लिए निकलती है और डिप्लोमा वालों के लिए निकलती है। डिप्लोमा वालों के लिए जो वैकेंसी होती है ऑपरेटर कम टेक्नीशियन ट्रेनिंग, ये वैकेंसीज है 2019 में, तो काफ़ी अच्छी वैकेंसीज निकाली गई थी 302, जिसमें कि वेरियस ब्रांचेज होते हैं like mechanical, metallurgy, electrical, chemical और आपकी क्रेमिक्स होती है, इंस्ट्रूमेंटेशन होती है, और अलग अलग फील्ड में अलग अलग कैटेगरी वाइज है। अगर मैं बात करूं, अनुमान लगाऊं कि इस साल कितनी वैकेंसी आएगी, तो अप्रॉक्सीमेटली 500 प्लस वैकेंसीज आपकी होने वाली है और यही समथिंग होगी हर डिपार्टमेंट हर डिवीज़न में। बोकारो में सिर्फ यहाँ पे बोल रहा हूँ कि 500 प्लस वैकेंसीज आपकी हो सकती है। तो फुली एक अंदाज़ा लग गया होगा डिप्लोमा वालों की क्या क्या वैकेंसीज होती है हमारी ब्रांचेस की। एक वैकेंसी निकलती है ऑपरेटर कम टेक्नीशियन, जो कि बॉयलर की होती है। यहाँ पर बॉयलर का सर्टिफिकेट होना अनिवार्य होता है, अगर आपके पास बॉयलर की सर्टिफिकेट है देन आप अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट वैकेंसी होती है ए I T T की, अटेंडेंट कम टेक्नीशियन ट्रेनिंग, जो कि I T I वालों के लिए होती है और यहाँ पर उस साल एक सौ तिरपन वैकेंसीज आई थी, तो ये भी वैकेंसीज कम नहीं है, काफ़ी अच्छी खासी वैकेंसीज है। और वैकेंसी टेबल आप यहाँ पर जो है देख पाओगे जब वैकेंसीज आएगी तो। तो ये I T I वालों के लिए है अटेंडेंट कम टेक्नीशियन ट्रेनिंग। इसमें एलिजिबिलिटी कंडीशन में बात करूं कि अप्लाई करने के लिए क्या एलिजिबिलिटी होती है, तो एलिजिबिलिटी कंडीशन होता है ऑपरेटर कम टेक्नीशियन, जो टेक्नीशियन जो ट्रेनी डिप्लोमा वालों के लिए 18 साल से लेकर 28 साल। देन होती है बॉयलर की, इसमें 30 साल रखी होती है। ए I T T जो आपकी I T I वालों के लिए होती है उसमें अभी 28 साल होता है। बाकी बात एज रिलैक्सेशन आपको इसमें प्रॉपर मिलती है। क्वालिफिकेशंस की मैं फिर से बता देता हूँ, ऑपरेटर कम टेक्नीशियन ट्रेनिंग में टेंथ पास होनी चाहिए। देन थ्री ईयर की full time diploma engineering relevant discipline में। अब यहाँ पर लेटरल एंट्री वाला अप्लाई नहीं कर सकता है क्योंकि थ्री ईयर की मांगी गई है, tenth pass with three year. यहीं पर थ्री ईयर नहीं लिखा होता तो देन आपका क्या होता है कि लेटरल एंट्री वाले अप्लाई कर सकते हैं, बट यहाँ पे लेटरल एंट्री वाले सेल के किसी भी प्लांट में एलिजिबल नहीं होता। वैसे भी बॉयलर की होती है जहाँ पर मैट्रिकुलेशन देन थ्री ईयर की फुल टाइम डिप्लोमा मांगी जाती है, बट यही होता है एक साल की यहाँ पर बॉयलर की सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है। ए I T T की जो एग्जामिनेशन जो यानी कि अटेंडेंट कम टेक्नीशियन की वैकेंसी निकलती है फॉर I T I वालों के लिए, तो टेंथ पास होना ज़रूरी है। याद रखना कोई एट पास करके यहाँ पर एलिजिबिलिटी कंडीशन एलिजिबल ना हो तो अप्लाई नहीं कर सकता, but tenth pass all India trade test NCVT द्वारा जो है पास आउट होनी चाहिए। नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट आईटीआई का सर्टिफिकेट यहाँ पर होना ज़रूरी है। अब मैं बात करूं कि इसमें हाइट वगैरह भी कुछ रखा जाता है, फिजिकल स्टैंडर्ड, तो जी हाँ होती है 155 सेंटीमीटर मेल के लिए, एक सेंटीमीटर फीमेल, और वज़न होता है आपका 45 किलो मेल में और 35 किलो आपका फीमेल में। और हाँ, ट्रेड आप पूछोगे तो ट्रेड लाइक वैकेंसी आती है आपकी, इलेक्ट्रिशियन हो गया, फिटर हो गया, वेल्डर हो गया और मशीनिस्ट। अभी तक जितनी भी पोस्टें मैं बता रहा हूँ लगभग इतनी सारी वैकेंसीज, क्योंकि 2019 की रिजल्ट मैं दिखा चुका हूँ आपको, बस यही सारी ट्रेड की वैकेंसीज आई हुई थी। देन अब की बार देखते हैं कि क्या वैकेंसी ट्रेड अपडेट होती है कि नहीं। सिलेक्शन प्रोसीजर यहाँ पर आपका रिटेन एग्जाम्स होता है। रिटेन एग्जाम्स जो कि आपका यहाँ पर सबसे पहले क्वालिफाइंग नेचर का होता है यहाँ पर रिक्वायर्ड पेपर में। तो जो भी रिटन एग्जाम ऑनलाइन सीबीटी में पार्टिसिपेट करते हैं, देन जो भी क्वालिफाई करेंगे उसकी स्किल टेस्ट के लिए या फिर ट्रेड टेस्ट बोले उसको बुलाया जाता है one is to third ratio में। मान लो एक हज़ार वैकेंसीज निकाली जाती है तो उसके तीन गुना कैंडिडेट को शॉर्टलिस्टेड की जाएगी, किसमें, स्किल टेस्ट और ट्रेड टेस्ट के लिए। रिटन टेस्ट इसमें हंड्रेड मल्टीपल टाइप क्वेश्चन पूछी जाती है जिसमें से नब्बे मिनट का टाइम आपको मिलता है। कोई पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है तो यहाँ पर थर्टी मिनट उनको एक्स्ट्रा मिलती है। अदरवाइज याद रखना गाइस, क्वेश्चन यहाँ पर जितने भी बोकारो स्टील प्लांट के तर्ज पे मैं बताऊँ तो क्वेश्चन ईजी ही गया था, इजी ना मॉडरेट ही गया था, कोई भी डिफिकल्ट लेवल क्वेश्चन नहीं यहाँ पर पूछा गया था। बहुत ही ईजी ईजी क्वेश्चन इसमें खास करके जीके जीएस की पूछी जाती है। OCTT की क्या आपकी यहाँ पर होती है, आप यहाँ पर देख सकते हैं जनरल इंग्लिश दस क्वेश्चन, जनरल नॉलेज दस क्वेश्चन होता है, रीजनिंग की पंद्रह क्वेश्चन होती है, मैथमेटिक की पंद्रह क्वेश्चन, देन आपकी डिसिप्लिन जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो फिफ्टी क्वेश्चन पूछा जाता है। यानी कि मेन फोकस आपको किस पे करनी है, अपनी ब्रांच पे, अपनी ट्रेड पे।
बॉयलर की मैं बात करूं तो जनरल इंग्लिश 10 क्वेश्चन होगा, जनरल नॉलेज 10 क्वेश्चन होगा, रीजनिंग 15 क्वेश्चन, मैथमेटिक्स 15 क्वेश्चन और बॉयलर से क्वेश्चन आपके 50 क्वेश्चन पूछी जाती है। नेक्स्ट है आईडी वालों के लिए, आईटीआई वालों के लिए, जहां पर जनरल अवेयरनेस होता है 40 क्वेश्चन। तो सबसे जो अच्छी होती है ना आप सब आईटीआई वालों के लिए यही चीज़ होती है जनरल अवेयरनेस, जहाँ पर जीके जीएस जनरल साइंस होती है, देन आपकी जो भी करंट अफेयर्स मुद्दा चल रहा है वो होता है, और काफ़ी ईजी होता है गाइस ये चीज़ क्वालिफाई करना। यहाँ पर क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड आपकी पूछी जाती है थर्टी क्वेश्चन, लॉजिकल रीजनिंग होती है थर्टी क्वेश्चन, जिसे आप आसानी से क्रैक कर सकते हैं अगर आप अदर देन भी गवर्नमेंट जॉब्स की प्रिपरेशन आप यहाँ पे कर रहे हैं तो। तो ये चीज़ अच्छी है। नेगेटिव मार्किंग यहाँ पर होती है वन बाय फोर्थ की अगर आप एक गलत मार्क गलत आंसर करते हैं तो। देन इसके बाद क्या होगा, आप मान लो रिटन टेस्ट पार चुक, पास कर चुके हैं तो स्किल टेस्ट या फिर ट्रेड टेस्ट के लिए आपको बुलाया जाएगा। ट्रेड टेस्ट आपका वहाँ पर होता है, क्वालिफाई करते हैं आप तभी फाइनली आपकी जो क्लियरली यहाँ पर लगती है जॉब। और फाइनली उसके बाद ट्रेनिंग पीरियड होता है, जैसे आपकी जॉब लगेगी तो दो साल की आपकी ट्रेनिंग चलती है अटेंडेंट कम टेक्नीशियन ट्रेनिंग वालों के लिए, ओसीटी वालों के लिए यहाँ पर भी एक साल की ट्रेनिंग चलती है, बॉयलर वालों के लिए यहाँ पर भी ट्रेनिंग चलती है। वो ट्रेनिंग में आपको स्टाइपेंड भी प्रोवाइड करती है, दो साल तक आपको मिलेगी, दो साल जिस भी है, दो साल के बाद आपकी परमानेंट जॉब्स लगती है तो आपकी सैलरी पंद्रह हज़ार से लेकर बाईस हज़ार एक सौ पचास के रूप में हो सकती है। तो ये प्रीवियस एस लेवल में बता रहा हूँ, हो सके इस बार सैलरी आपको इंक्रीजमेंट यहाँ पर देखना मिले। अप्रॉक्सीमेटली सैलरी आपको मिलती है इन हैंड तो पच्चीस हज़ार प्लस सैलरी आपको इन हैंड मिल जाती है आईटीआई वालों के लिए। और यहीं पर मैं बात करूँ तो अट्ठाईस हज़ार के करीब हो जाती है फॉर डिप्लोमा स्टूडेंट वालों के लिए। इसमें एप्लीकेशन फ़ी भी होता है ओसीटीटी वालों के लिए ढाई सौ रुपया जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए, और यहाँ पर डेढ़ सौ रुपया होता है जनरल ईडब्ल्यूएस के लिए जो ए I T T I T I वालों के लिए। हालांकि ये चीज़ें आपको डिफरेंट मिल सकती है इस बार, कुछ कह नहीं सकते। बाकी बात जितने भी सिलेबस एग्जाम पैटर्न हो गया, सारी चीज़ें आपकी सेम होने वाली है यहाँ पर। तो बस यही अपडेट रहा आप सभी कैंडिडेट के लिए। अब वेट कीजिए कि कब तक इसकी ऑफिशियल आ जाती है, मंथ क्लियर नहीं है, लेकिन ये चीज़ आपको अप्रैल के बाद कभी भी वैकेंसीज देखने को मिल सकती है। तो जितने भी कैंडिडेट इस वीडियो को देख रहे हैं गाइस, आप अपनी प्रिपरेशन को बूस्ट दीजिए, तैयारी आप स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि लगातार वैकेंसी आपको देखने को मिलने वाली है सेल से, जब भी वैकेंसीज यहाँ पर स्टार्ट हो जाती है। और स्टार्ट आपकी अप्रैल के बाद 110% 2022 में वैकेंसीज निकलेगी। तो होपफुली यही डिटेल्स है आप सभी कैंडिडेट के लिए। कैसी लगी वीडियो जरूर बताइएगा, यूजफुल लगी हो please like share and subscribe करें। कोई भी डाउट हो आप बेझिझक मुझे कमेंट कर सकते हैं, आप मुझे पर्सनली भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। SUCCESS DILIP 24 मेरा इंस्टाग्राम आईडी है, आप वहाँ से मुझे पर्सनली कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।